नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चलिए जानते हैं देश विदेश की 11 प्रमुख खबरों को। इंटरनेशनल Nurse day पर covid-19 के इस माहौल में कार्यरत सभी नर्स को सलाम। वर्तमान समय में दुनिया भर में covid-19 का माहौल है, जिसकी वजह से अब तक दुनिया भर के 40 लाख से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। कई देशों की सार्वजनिक स्वास्थ्य व्यवस्था पूरी तरीके से चरमरा गई है और अस्पताल में अचानक से बहुत ज्यादा बोझ पड़ गया है। ऐसे में नर्सों का काम बहुत अहम होता है। डॉक्टरों के साथ साथ सभी नर्स भी दिन रात करके covid-19 की रोकथाम में पूरी शिद्दत के साथ काम कर रही हैं। मरीजों को नहलाने से लेकर उनके साफ सुथरा रखने तक, उनके खाने पीने का ध्यान रखने का काम नर्स का ही होता है। वह हमेशा मरीजों पर नजर बनाए रखती हैं। हालांकि फिर भी सभी लोग डॉक्टरों की सराहना करते हैं, मगर इस पूरी प्रक्रिया में कहीं पीछे छूट जाती हैं। covid-19 के इस माहौल में भी नर्स बिना अपनी जान की परवाह किए दिन रात करके लोगों की सेवा में लगी हुई है। इसी क्रम में कई ऐसे भी हैं जो covid-19 की चपेट में आ गए हैं। बावजूद इसके सभी नर्स अपने काम में लगी रहती हैं। इंटरनेशनल Nurse day के मौके पर इन सभी की जितनी सराहना की जाए उतनी कम है। बंद के 50 दिन बाद आज से रेल सेवाएं हुई शुरू। covid-19 की जारी जद्दोजहद में केंद्र सरकार ने पूरे भारत में लॉकडाउन का आदेश जारी किया था, जिसके 50 दिन के बाद आज से ट्रेन की सेवाएं दोबारा से शुरू हो गई हैं, जिसके तहत आज नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से 15 स्पेशल ट्रेन चलाई जाएंगी। वहीं ट्रेन से सफर करने वाले यात्रियों के लिए रेल मंत्री पीयूष गोयल ने जरूरी गाइडलाइन भी जारी कर दी है, जिसके तहत यात्रा के दौरान फेस कवर करना होगा, प्रस्थान के समय में स्क्रीनिंग से गुजरना होगा और केवल कंफर्म टिकट वाले यात्रियों को ही ट्रेन में चढ़ने की अनुमति होगी। ट्रेन टिकट केवल भारतीय रेलवे, खानपान और पर्यटन निगम की वेबसाइट या मोबाइल ऐप का उपयोग करके ऑनलाइन बुकिंग किया जा सकेगा। आपको बता दें, ट्रेन के परिचालन की अनुमति मिलने के बाद सभी यात्रियों से सोमवार शाम तक IRCTC के माध्यम से ऑनलाइन टिकट बुक कराने को कहा गया था। रेलवे के बाद 18 मई से दिल्ली में metro का परिचालन भी हो सकता है शुरू। आज से रेलवे के परिचालन की अनुमति मिलने के बाद 18 मई से दिल्ली में metro के परिचालन की अनुमति भी दे दी गई है। दिल्ली metro के ट्वीट से ऐसे संकेत मिले हैं कि metro सेवाएं जल्द शुरू हो सकती हैं। आपको बता दें, dmrc ने अपने ट्वीट में कहा है कि सुरक्षित संचालन शुरू करने के लिए विशेष रूप से प्रशिक्षित कर्मचारियों को स्टेशन पर तैनात किया गया है, ताकि यात्रियों के आवागमन, लिफ्ट, एक्सेलरेटर की सफाई सुनिश्चित की जा सके। लॉकडाउन में 22 मार्च से ही metro की सेवाएं पूरी तरीके से बंद है और अब जब बंद में धीरे धीरे ढील दी जा रही है तो metro सेवाओं को खोलने पर विचार किया जा रहा है। मौजूदा परिस्थिति के आधार पर दिल्ली metro 18 मई के लिए अपनी तैयारियां कर रहा है, ताकि अगर सरकार की तरफ से आदेश मिले तो metro सेवा को शुरू किया जाएगा। इसीलिए metro की सफाई प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। आपको बता दें, covid-19 के बढ़ते असर की वजह से बंद का आदेश जारी किया गया था, जिसकी वजह से अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से चौपट हो गई है। सरकार धीरे धीरे करके अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने की कोशिश कर रही है। covid-19 के माहौल में ममता बनर्जी और केंद्र सरकार की राजनीति है चालू। covid-19 के जारी जद्दोजहद में भी केंद्र सरकार और ममता बनर्जी एक दूसरे के आमने सामने खड़े हैं। केंद्र सरकार बार बार इस बात का दावा कर रही है कि ममता बनर्जी सरकार का साथ नहीं दे रही है और यही पश्चिम बंगाल में सरकार द्वारा जारी किए गए नियमों का पालन नहीं करवा रही है। ममता बनर्जी ने केंद्र सरकार पर टिप्पणी करते हुए कहा है कि केंद्र सरकार को राजनीति नहीं करनी चाहिए। प्रधानमंत्री narendra modi के साथ मुख्यमंत्रियों की हुई बैठक में ममता बनर्जी ने केंद्र सरकार के रवैये पर नाराजगी जताई है और कहा है कि राज्यों के साथ भेदभाव किया जा रहा है। उन्होंने इस बैठक के दौरान कहा कि एक राज्य के रूप में वे covid-19 से निपटने की हर संभव कोशिश करें, लेकिन हमसे हमारी राय नहीं पूछी जाती। हमें बाकी सभी राज्यों की तरह बराबर का महत्व मिलना चाहिए और सभी को मिलजुल कर टीम इंडिया की तरह काम करना चाहिए।
NHAI ने फास्टैग तकनीक के तहत सुरक्षा सुनिश्चित करने का किया दावा। कोविड-19 का कहर पूरे देश में देखने को मिल रहा है। कोविड-19 से निपटने के लिए केंद्र सरकार और स्वास्थ्य मंत्रालय पुरजोर कोशिश में लगा हुआ है। इसी बीच भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने बीते दिन कहा है कि फास्टैग तकनीक कोविड-19 के इस माहौल के दौरान लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित कर रही है, क्योंकि इसकी मदद से बिना संपर्क किए राज्यमार्गों पर चुंगी कर वसूल आसानी से कर रहा है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, फास्टैग एक राजमार्ग पर चुंगी कर वसूलने की रेडियो आवृत्ति आधिकारिक एकीकृत तकनीक है, जिसको बाहर लगाया जाता है। राजमार्गों पर इसकी पहचान करने वाले उपकरण सीधे व्यक्ति के बैंक खाते से टैक्स की कटौती कर लेते हैं और ग्राहक के पास उसका मैसेज पहुंच जाता है। इसकी शुरुआत मई 2020 में हुई थी और अब तक कुल मिलाकर 1.68 करोड़ फास्टैग जारी किया जा चुका है। कोविड-19 की रोकथाम के लिए देश के 733 जिलों में होगी टेस्टिंग। भारत में लगातार फैल रहे कोरोना को देखते हुए स्वास्थ्य मंत्रालय ने देश के 733 जिलों में हर हफ्ते टेस्टिंग की प्रक्रिया को करवाने का आदेश जारी किया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसके लिए जिलों को अलग अलग कैटेगरी में बांटा है। हाई रेंज और लो रेंज में हेल्थ वर्कर्स के लिहाज के पैमाने तय किए गए हैं। जिला स्तर पर स्वास्थ्य मंत्रालय नजर रखने जा रहा है और हर हफ्ते 200, महीने में 800 लोगों का कोरोना जांच करवाया जाएगा, जिससे कोविड-19 प्रभावित व्यक्तियों को चिन्हित करना और ज्यादा आसान हो जाएगा, साथ ही संक्रमण को भी रोका जा सकेगा। आधार नंबर से नहीं जुड़ने वाले सभी Ration card धारक 30 सितंबर तक होंगे वैध। राज्य सरकार ने सभी Ration card धारकों को अपने आधार नंबर से जोड़ने की अपील बार बार की है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी तक Ration card को आधार नंबर से लिंक नहीं करवाया है। वहीं कोविड-19 के इस माहौल में कमजोर तबके के लोगों को अनाज देने में इसी वजह से काफी ज्यादा परेशानी हो रही है। हालांकि सरकार ने सभी Ration card धारियों को राहत देते हुए आधार नंबर से लिंक करवाने के लिए 30 सितंबर तक का मौका एक बार फिर से दिया है। इस अवधि के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी PDS के किसी भी लाभार्थी का Ration card इस वजह से कैंसिल नहीं किया जाएगा कि उसके आधार नंबर से Ration card को नहीं जोड़ा गया है। केंद्रीय उपभोक्ता मामला, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने सोमवार को बिहार में आधार नंबर नहीं होने की वजह से Ration card निरस्त होने संबंधी बयान पर अपनी यह प्रतिक्रिया दी है। प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा, शारीरिक दूरी नहीं होने की वजह से कोविड-19 का बढ़ा असर। प्रधानमंत्री narendra modi द्वारा बीते दिन भारत के सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ हुई बैठक के बाद चुनिंदा राज्य सरकार की नाकामी का प्रमाण पेश किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि सिर्फ उन्हीं राज्यों में कोविड-19 का असर बढ़ा है जहां पर लॉकडाउन का पालन सही तरीके से नहीं करवाया गया है और न ही शारीरिक दूरी का पालन करवाया गया है। इसके साथ ही उन्होंने सभी मुख्यमंत्रियों से कहा कि आपके सुझाव के आधार पर हम देश की आगे की दिशा तय करने में समर्थ होंगे और आगे की चुनौतियों के लिए एक संतुलित रणनीति बनानी होगी और उसे लागू भी करना होगा। हालांकि उन्होंने यह भी कहा है कि हमें यह भी सुनिश्चित करना होगा कि बंद में छूट के बावजूद कोविड-19 का संक्रमण गांव तक ना फैले। हमें गांव को इससे बचाकर रखना होगा, क्योंकि गांव में मजबूत चिकित्सीय सुविधा नहीं है और सभी लोग एक दूसरे काफी आसपास रहते हैं। ऐसे में सभी राज्य सरकार को इस बात का ध्यान देना जरूरी है। तेलंगाना में चावल मिलों के लिए बिहार से वापस मांगे 20,000 मजदूर। कोविड-19 के बढ़ते असर के कारण जहां एक तरफ बंद का ऐलान जारी किया गया था, वहीं सभी राज्य अपने यहां से अप्रवासी मजदूरों को वापस उनके राज्य में भेजने की अपील कर रहे थे, जिसके बाद केंद्र सरकार ने सभी मजदूरों को उनके राज्य में भेजने का काम शुरू कर दिया था। वहीं बंद के बाद अब मिली छूट के बाद तेलंगाना के चावल मिलों में काम कर रहे बिहार के 20,000 मजदूरों को वापस बुलाने के लिए सरकार से आग्रह किया गया है, क्योंकि तेलंगाना के राइस मिलों की धान की ढुलाई के लिए काम करने वालों की जरूरत है। गृह मंत्रालय को जारी किए गए पत्र के बाद महज 500 काम करने वाले बिहार के श्रमिक स्पेशल ट्रेन से तेलंगाना पहुंचे हैं, लेकिन तेलंगाना सरकार ने बिहार को भेजे संदेश में 20,000 मजदूरों की जरूरत बताई है। ट्रेन की टिकट बुक नहीं करने वालों को मिलेगा एक और मौका। लॉकडाउन के बीच आज से 15 ट्रेनों को हरी झंडी दिखा दी गई है। हालांकि टिकट बुकिंग करवाने के दौरान आने वाले एक हफ्ते तक किसी भी टिकट की कोई जगह नहीं बची थी, क्योंकि टिकट बुकिंग शाम को ही फुल हो गई थी, जिसके बाद यूजर्स की परेशानी को देखते हुए IRCTC ने ट्वीट किया है और कहा है कि स्पेशल ट्रेनों की जानकारी सिस्टम में अपलोड की जा रही है, बुकिंग दोबारा से फिर से शुरू होगी। अगर किसी पैसेंजर की कंफर्म टिकट है तो उस आधार पर उसका रेलवे स्टेशन तक पहुंचने के लिए ट्रांसपोर्टेशन की अनुमति दी जाएगी, जिसके बाद जो लोग कल टिकट बुक करने में असमर्थ रह गए थे वह आने वाले समय में IRCTC द्वारा दोबारा से शुरू करवाए गए टिकट बुकिंग के लिए टिकट बुक करवा सकते हैं। आज रात 8 बजे प्रधानमंत्री narendra modi करेंगे देश का संबोधन। आज रात 8 बजे प्रधानमंत्री narendra modi एक बार फिर से देश का संबोधन करेंगे, जिसमें वह सरकार की ओर से covid-19 को रोकने के लिए उठाए जा रहे कदमों के बारे में बताएंगे। इस दौरान बंद पर भी अहम ऐलान किया जा सकता है। खबरों की माने तो प्रधानमंत्री narendra modi की ओर से लॉकडाउन के चौथे चरण का ऐलान किया जा सकता है। इस चरण में लोगों को ज्यादा छूट मिलने की उम्मीद जताई गई है। साथ ही प्रधानमंत्री narendra modi देश के सामने बंद को खत्म करने का प्लान भी तैयार करेंगे। इसके साथ ही सभी आम नागरिकों से सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करने की भी अपील करते देखे जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार covid-19 के इस माहौल में दिल्ली metro की सेवाएं शुरू करवानी चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।